कान्हा के प्रेम में हुई दीवानी 21 साल की हर्षिका पंत, कलयुग की बनी मीरा, श्री कृष्ण की मूर्ति संग रचाई शादी, कान्हा के नाम का भरा सिंदूर। आपको बताते चलें कि उत्तराखंड के हल्द्वानी से एक चौंका देने वाली खबर निकल कर आ रही है, जहां की आस्था पर विश्वास रखने वाली 21 साल की हर्षिका पंत कान्हा के प्रेम में दिवानी अब बन गई मीरा। वहीं आपको बता दें कि 21 साल की हर्षिका पंत ने कुमाऊंनी रीति रिवाज से भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति संग शादी रचा ली है। अब वह श्री कृष्ण की दुल्हन बन गई है। इनके लिए हर्षिका 15 साल से करवा चौथ का व्रत रख रही थी। कान्हा के नाम का भरा सिंदूर। हर्षिका भगवान श्री कृष्ण को दिल से अपना सर्वस्व मान चुकी है। अब हर्षिका ने वृंदावन से लाई गई श्री कृष्ण की प्रतिमा के साथ सात जन्मों की कस्में खाई और अपनी मांग में कान्हा के नाम का सिंदूर भर लिया है। हर्षिका के माता पिता ने शादी का मुहूर्त निकलवाया। हर्षिता ने परिवार की सहमति से धूमधाम से भगवान श्री कृष्ण से शादी रचाकर अपने जीवन को उन्हें समर्पित कर दिया है।